नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना अब उनसठ हजार को भी पार कर चुका है। जो नए आंकड़े सामने आ रहे हैं उसके अनुसार बिहार में कोरोना मरीजों की कुल संख्या अब उनसठ हजार पाँच सौ सड़सठ हो गई है। बिहार स्वास्थ्य विभाग ने जो जानकारी दी है और जो आंकड़े साझा किए हैं उसके अनुसार पिछले 24 घंटे में पूरे बिहार से बाईस नए संक्रमित मरीज निकलकर सामने आए हैं। इन बाईस जो नए संक्रमित मरीज निकलकर सामने आए हैं उनमें पटना से 200 से ज़्यादा मामले आए हैं। वहीं वैशाली, कटिहार, बेगूसराय से भी 100 से ज़्यादा मामले निकलकर सामने आए हैं। पहले एक नज़र डाल लेते हैं कि पिछले 24 घंटे में किस जिले से कितने मरीज निकलकर सामने आए हैं। अररिया 24, अरवल 10, औरंगाबाद 46, बांका 45, बेगूसराय 130, भागलपुर 44, भोजपुर चौरासी, बक्सर उनचास, दरभंगा छियालीस, ईस्ट चंपारण छियानवे, गया इक्यानवे, गोपालगंज सत्ताईस, जमुई इक्कीस, जहानाबाद सत्रह, कैमूर सत्रह, कटिहार एक सौ सैंतीस, खगड़िया इक्यावन, किशनगंज नौ, लखीसराय छब्बीस, मधेपुरा बीस, मधुबनी पंचानवे, मुंगेर दस, मुजफ्फरपुर बेरासी, नालंदा चौरासी, नवादा बाईस, पटना दो सौ तिरानवे, पूर्णिया बहत्तर, रोहतास अड़सठ, सहरसा नब्बे, समस्तीपुर छियालीस, सारण बहत्तर, शेखपुरा तीस, शिवहर आठ, सीतामढ़ी उनहत्तर, सिवान संतावन, सुपौल संतावन, वैशाली एक सौ पंद्रह, वेस्ट चंपारण सैंतीस। इस तरह कुल बाईस नए संक्रमित मरीज पिछले 24 घंटे में निकलकर सामने आए हैं और बिहार के 38 जिले जो हैं उन सभी जिलों से सामने आए हैं। तो बिहार में केस अब उनसठ हजार के पार पहुंच गया है कोरोना मरीजों का और इस उनसठ हजार के पार पहुंचते ही बिहार में राजनीतिक बयानबाजियां भी कोरोना को लेकर लगातार तेज होती जा रही हैं। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार सरकार पर हमलावर हैं। उनका कहना है कि सरकार एक तो आंकड़ा छुपा रही है, दूसरा लोगों के जान के साथ खिलवाड़ कर रही है। केवल रैपिड एंटीजन टेस्ट को बढ़ावा देकर आरटीपीसीआर का टेस्ट, जो आरटीपीसीआर टेस्ट है उसमें वो बढ़ावा नहीं कर रही है, जो कि सबसे सटीक रिपोर्ट देने वाली जांच मानी जाती है कोरोना की। इसलिए नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव लगातार सरकार पर हमलावर हैं, लगातार आरोप लगाते जा रहे हैं। वहीं सरकार के तरफ से भी, बिहार सरकार के तरफ से भी इस आरोपों का खंडन किया जा रहा है और लगातार यह बात बताई जा रही है कि जांच बढ़ा दिया गया है। जैसा कि कल हमने देखा कि पैंतीस हजार से ज्यादा जांच बिहार में की गई थी। वहीं नीतीश कुमार, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का भी यह कहना है कि बिहार में हर पंचायत में जांच की सुविधा दे दी गई है और कोशिश की जा रही है कि सभी नागरिकों की जांच की जा सके, सभी बिहारियों की जांच जल्द से जल्द की जा सके। हालांकि उन्होंने यह चिंता जरूर जाहिर की है कि बिहार की आबादी लग बहुत ज़्यादा है और इतनी ज़्यादा आबादी का जल्द से जल्द जांच करना बहुत कठिन काम है, इतना आसान नहीं है। लेकिन जो विपक्ष है उसका आरोप रैपिड एंटीजन को लेकर रहा है कि रैपिड एंटीजन जो है उतना हमेशा से ही सफल उसका रिपोर्ट नहीं माना गया है, तो उसमें बढ़ावा देने के बजाय सरकार आरटीपीसीआर को क्यों नहीं बढ़ावा दे रही है। और आज विधानसभा जो कि ज्ञान भवन में जिसकी बैठक हुई थी उसमें इसके लिए काफ़ी ज़्यादा बयानबाजी हमने देखी और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर भी चला था। उसमें आरटीपीसीआर टेस्ट कितना हो रहा है सरकार को इस पर भी आंकड़े साझा करने चाहिए और जनता को ये पता होना चाहिए कि आरटीपीसीआर टेस्ट सरकार कितना कर रही है। खैर फिलहाल बिहार में आंकड़ा अब उनसठ हज़ार पाँच सौ सड़सठ हो चुका है कोरोना का और पिछले 24 घंटा में बाईस सौ संतानवे नए संक्रमित मरीज मिले हैं। बिहार को बचाना है तो खुद को बचाइए, खुद बचिएगा तो बिहार अपने आप सुरक्षित होता चला जाएगा। इसलिए जरूरी है कि मास्क का उपयोग करें, कोरोना के चेन को ब्रेक करने के लिए जरूरी है। साथ ही घर में रहें, जरूरत के काम के लिए ही बाहर निकले, सोशल डिस्टेंसिंग को बनाए रखें, जो भी जरूरी के मानक है सुरक्षा के आपके लिए वो उसका पालन जरूर करें। खुद सुरक्षित रहें और बिहार को सुरक्षित बनाने में सहयोग करें। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।